नमस्ते, मैं doctor Reena Orke Sunshine KIMS hospital Secunderabad branch से बात कर रही हूँ। आज मैं आपको फाइब्रॉइड यूट्रस जिसको हिंदी में अपन गांठ, यूट्रस में जो गांठ होता है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी कि वो क्यों होता है और उसके symptoms क्या हैं और उसका इलाज क्या है। सबसे पहले जो बच्चेदानी में जो गांठ होती है वो बहुत ही कॉमन है इंडियन पॉपुलेशन में। जैसे कि इंसिडेंसेस हर एक सौ महिला में पच्चीस पच्चीस लोगों को बच्चेदानी में गांठ होगा, या फिर अपन कह सकते हैं कि हर एक चौ, चौथी महिला को बच्चेदानी एक, उसमें से एक महिला को बच्चेदानी में गांठ होगा। अभी आप नेक्स्ट प्रश्न पूछेंगे कि ये बच्चेदानी में गांठ क्यों होता है। बच्चेदानी में गांठ का अभी तक कोई भी रीज़न नहीं पता चल पाया है। ओनली ऐसा बोलते हैं कि हार्मोन्स के इम्बैलेंस की वजह से ये गांठ होता है। तो जब तक के लिए महिलाओं में ये पीरियड्स होते रहेंगे तब तक के लिए अगर ये गांठ है तो ये गांठ रहेगा और इसका साइज़ भी इंक्रीज़ होता रहेगा। या कई बार कहा जाता है कि फैमिली में अगर हिस्ट्री है फाइब्रॉइड यूट्रस की या गांठ होना बच्चेदानी में, जैसे कि मदर्स को या सिस्टर्स को, तो आप आपको भी हाई रिस्क रहता है कि आपको भी फाइब्रॉइड यूट्रस या बच्चेदानी में गांठ आ सकता है। नेक्स्ट आता है कि इसके symptoms क्या-क्या होते हैं। Usually 80% of the people में जो ये गांठ है जो बच्चेदानी में रहती है ये कोई भी symptoms नहीं करता है, क्योंकि ये जो symptoms है फाइब्रॉइड के या गांठ के, इट डिपेंड्स अपॉन कि उसका साइज़ कितना है और वो कहाँ पर प्रेजेंट है। जो साइज़ ऑफ द फाइब्रॉइड रहता है वो एक छोटे से छोटे मटर के दाने के बराबर भी रहता है या बड़ा से बड़े तरबूज के जैसा भी हो जाता है। एंड ये तो रहा साइज़ के बारे में। Regarding upon the side, side की वो कहाँ प्रेजेंट रहता है, regarding upon the side of the fibroid, या तो वो म्यूकोजल फाइब्रॉइड रहता है या मसल्स के अंदर फाइब्रॉइड रहता है या एंडोमेट्रियम में फाइब्रॉइड रहता है। तो यूजुअली अगर पेरिटोनियम में अगर फाइब्रॉइड है तो वो इतना सिक्स सेंटीमीटर का भी हो जाएगा या नाइन सेंटीमीटर के हो जाएगा, तो it will not cause any symptoms. वो ऐसे ही वहाँ पड़ा हुआ रहेगा एंड पेशेंट को भी पता नहीं चलेगा। ओनली जब अपन रूटीन एग्जामिनेशन करते हैं या रूटीन अल्ट्रासाउंड करते हैं या कोई वुमेन है वुमेन्स हेल्थ चेकअप के लिए जाते हैं तब वो फाइब्रॉइड डिटेक्ट होता है कि ये पेशेंट को फाइब्रॉइड है। लेकिन जो फाइब्रॉइड्स आपके बच्चेदानी के अंदर दैट इज़ म्यूकोजल fibroids रहते हैं या इंट्राम्यूरल fibroids रहते हैं वो यूजुअली symptoms प्रोड्यूस करते हैं। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि फाइब्रॉइड्स अगर म्यूकोजल fibroids हैं या इंट्राम्यूरल fibroids हैं तो वो आपको क्या क्या symptoms देंगे। यूजुअली जो fibroids हैं वो आपको पीरियड से रिलेटेड symptoms रहता है। आइदर आपको पीरियड्स में आप ऑब्जर्व करेंगे कि अगर आपको इंट्राम्यूरल फाइब्रॉइड है या सब म्यूकोजल fibroids है तो आप ऑब्जर्व करेंगे कि पीरियड्स के समय आपको हैवी ब्लीडिंग रहेगा और बहुत समय तक ब्लीडिंग प्रोलॉन्ग रहेगा एंड आपको क्लॉट्स भी पास होंगे। कभी कभी दो पीरियड्स के बीच में भी ब्लीडिंग आपको दिखेगा और पीरियड्स के समय जब आप अगर फाइब्रॉइड आपके म्यूकोजल फाइब्रॉइड है, जैसे कि अंदर फाइब्रॉइड है, तो उस उन केसेस में आपको पीरियड्स के साथ साथ pain in the lower abdomen भी होगा। नेक्स्ट अभी आपको मैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में बताती हूँ। अगर आप इसका इलाज पूछेंगे तो यूजुअली जो इसका इलाज रहता है, अगर size of the fibroid small है और पेशेंट को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है तो अपन वो फाइब्रॉइड को छोड़ सकते हैं। ओनली आपको रेगुलर आपके गायनेकोलॉजिस्ट से मिलने का है और हर छः महीने में स्कैनिंग कराते रहने का है, ताकि आपको पता चल सके कि साइज ऑफ the fibroid कितना है, whether this size of the fibroid is increasing और डिक्रीजिंग और remains the same size. If the size of the fibroid is increasing and it is more than six centimetre, तभी हमको उसमें कुछ एक्शन लेने का है, तब अभी हमको ट्रीटमेंट के लिए जाने का है। या पेशेंट को फाइब्रॉइड की वजह से ब्लीडिंग प्रॉब्लम्स हो रहा है, then हमको ट्रीटमेंट के लिए जाने का है। जो हैवी ब्लीडिंग होता है और जो क्लॉट्स पास होते हैं और जो प्रोलॉन्ग ब्लीडिंग रहता है, उसके लिए आइदर आप ट्रेनेक्समिक एसिड इंजेक्शंस ले सकते हैं, टैबलेट्स ले सकते हैं, पेन किलर टैबलेट्स ले सकते हैं जो कि अवेलेबल हैं, गोनाडोट्रोपिन्स इंजेक्शंस ले सकते हैं, गोनाडोट्रोपिन टैबलेट्स ले सकते हैं। अभी ये जो ट्रीटमेंट है ये भी अभी दो भागों में डिपेंड होता है, जो कि वुमेन की अगर फैमिली कंप्लीट हो गई है और उनका अगर साइज ऑफ the fibroid बड़ा है और उनको ब्लीडिंग प्रॉब्लम हो रहा है and in spite of taking the medical management, दवाई लेने के बाद भी उनका ब्लीडिंग कंट्रोल नहीं हो रहा है एंड the patient का age 40 years and family completed है, इन that case patient को uh, जो हम एडवाइस करते हैं वो है हिस्टेक्टोमी, जिसको कि बच्चेदानी रिमूव करना कहते हैं। दूसरा ट्रीटमेंट होता है मायोमेक्टोमी, जो पेशेंट्स अपनी फर्टिलिटी प्रिजर्व करना चाहते हैं या जिनका फैमिली कंप्लीट नहीं हुआ है, उन उनको हम लोग मायोमेक्टी मायोमेक्टोमी एडवाइस करते हैं। मायोमेक्टोमी क्या होता है? मायोमेक्टोमी ये होता है कि उसमें ओनली जो बच्चेदानी में जो गड्ढा रहता है that is a fibroid only we are removing the fibroid from the uterus only हम लोग वहाँ से गड्ढे को बच्चेदानी में से निकालते हैं। इसको अपन मायोमेक्टोमी कहते हैं। इसमें बच्चेदानी प्रिजर्व रहती है। जो पेशेंट्स कंसीव नहीं कर पाते हैं और उनके रूटीन अगर अल्ट्रासाउंड में पता चलता है कि फाइब्रॉइड है तो हमें एडवाइस करते हैं कि they have to they will go to the myomectomy that is the removal of the fibroid और जिन पेशेंट को बार बार मिसकैरेजेस होते हैं, उन पेशेंट्स में या जिन पेशेंट कंसीव नहीं कर पा रहे हैं उन पेशेंट्स में अगर फाइब्रॉइड है, पहले से ही हमको मालूम है कि फाइब्रॉइड है तो उन पेशेंट्स को एडवाइस करते हैं कि better to go for removal of the fibroid that is myomectomy and after that they can plan for pregnancy otherwise उनको, वो पेशेंट्स को रिस्क ऑफ मिसकैरेजेस के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। धन्यवाद।